Hello friends, very good morning. आज के वीडियो में हम बात करेंगे यहाँ पे LDCE APO 70% quota on the date 21 November 2021 में जो ईस्टर्न रेलवे द्वारा एग्ज़ाम लिया गया था असिस्टेंट पर्सनल ऑफिसर का, तो उसमें जो क्वेश्चंस पूछे गए थे उसके बारे में हम बात करेंगे यहाँ पे। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा और साथ में हमारे चैनल Railway Partner को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो अगर अच्छा लगे तो उसे लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। Thanks for watching this video. तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले यह question. The centralised training institute for training of IRSE Indian Railway Service for Engineers Probationers Group A. तो जो सेंट्रलाइज्ड ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स है, जितने भी इंजीनियरिंग के प्रोबेशनर्स हैं ग्रुप ए सर्विस में, वो कहाँ पे होती है? तो सबसे पहले ऑप्शन है इरीसन पुणे, इरीन नासिक, इरीसेट सिकंदराबाद और इरीटेम लखनऊ। तो जो सेंट्रलाइज्ड ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है आईआरएसई के लिए वो कहाँ है? इरीसन पुणे में। So option A is the right answer. इसके अलावा जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का है वो कहाँ है? नासिक में है। और सिग्नल इंजीनियरिंग एंड टेलीकम्युनिकेशन का जो है वह सिकंदराबाद में है। ओके, और जो ट्रैफिक मैनेजमेंट है वो कहाँ पे है? लखनऊ में है। और ट्रांसपोर्ट मैनेजमेंट, ट्रैफिक मैनेजमेंट। इसके अलावा अगर हम बात करें जो फाइनेंस और अकाउंट्स का है, तो जो centralised training academy of railway accounts वो है बड़ोदरा और सिकंदराबाद, दो जगह है जहाँ पे financial and managerial training of officer और स्टाफ होता है अकाउंट डिपार्टमेंट। तो ये बेसिकली बड़ोदरा और सिकंदराबाद में है। तो इस पॉइंट्स को भी याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जा रहा है newly formed railway board composition के बारे में। तो newly formed railway board composition कितना कॉम्पोजिशन है? तो न्यूली फॉर्म्ड रेलवे बोर्ड जो है अभी total four plus one member, total कितने हैं? फोर प्लस वन मेंबर्स हैं, जिसमें वन जो है तो C R B cum C E O mister V K Tripathi, that is Vinay Kumar Tripathi, at present he is C R B and C E O. और इसके अलावा जो member of traction and rolling stock की पोस्ट भी वैकेंट है। और मेंबर इंफ्रास्ट्रक्चर जो है संजीव मित्तल, जो कि एडिशनल चार्ज में है member of traction and rolling stock के साथ। और तीसरा है member of operation and business development और चौथा है मेंबर फाइनेंस। तो member of operation and business development जो है संजय कुमार मोहंती हैं और मेंबर फाइनेंस जो है वह नरेश सलेचा हैं।
अगर बात करें यह न्यूली फॉर्म्ड रेलवे बोर्ड जो है कॉम्पोजिशन, इसके पहले जो था total seven plus one member हुआ करते थे, तो आठ मेंबर से पाँच मेंबर पे जो रिडक्शन है यह हुआ है। यह ट्वेंटी फोर दिसंबर ट्वेंटी नाइनटीन को गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया, इसके आधार पर किया गया। तो याद रखिएगा दिसंबर 2019 में जो है रेलवे बोर्ड का कॉम्पोजिशन वह आठ से पाँच कर दिया गया, including C R B and C U. ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे तो कुछ बजट की भी बात कर लेते हैं अगर, तो लास्ट रेलवे बजट जो है उसको प्रेजेंट किया था मिस्टर सुरेश प्रभु ने, और ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर 2016 को जो है तो गवर्नमेंट ने यह डिसाइड किया कि अब रेलवे बजट को जो है तो जनरल बजट के साथ मर्ज कर दिया जाएगा। तो इस तरह फ्रॉम टू टू थाउजेंड सेवनटीन ऑनवर्ड्स जो है इसको जो है तो जनरल बजट के साथ मर्ज कर दिया गया और 92 ईयर ओल्ड कन्वेंशन को जो है समाप्त कर दिया गया। ठीक है, तो 2016 में अप्रूव हुआ और 2017 से स्टार्ट हो गया। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें तो जो फर्स्ट मर्ज्ड वाला रेलवे बजट पेश किया था, मतलब जनरल बजट पेश किया था रेलवे बजट के साथ में, वो तो मिस्टर अरुण जेटली ने करा था। <clears throat> तो इस तरह से अगर रेलवे बोर्ड कॉम्पोजिशन की बात करो तो सबसे पहले टॉप लेवल मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे आता है। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे जो है प्रेजेंट है मिस्टर अश्विनी वैष्णव है। इसके बाद दो minister of railway, minister of state जो है तो रेलवे के लिए दो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं, जो अभी राव साहब दानवे और दर्शना जरदोश हैं। तो राव साहब दानवे और दर्शना जरदोश ये दो मिनिस्टर ऑफ स्टेट है फॉर रेलवे। और इसके बाद आते हैं C R B and C O, that is mister Vinay Kumar Tripathi. तो इस तरह से, और फिर इसके नीचे आते हैं मेंबर्स जो भी रहते हैं, traction rolling stock, infrastructure, O B D and finance. ठीक है, तो इस तरह से हमारा जो newly formed railway board composition है फोर प्लस वन का। इसके बाद थर्ड नंबर क्वेश्चन की बात करें अगर यहाँ पे, तो पूछा जा रहा है physical efficiency test for recruitment of seventh pay female candidates eligibility पूछा जा रहा है यहाँ पे। तो जो ग्रुप टी है उसके लिए जो है यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट्स के लिए कुछ पैरामीटर्स और कुछ स्टैंडर्ड सेट किए गए हैं। इतनी की रनिंग होनी चाहिए, इतना वेट जो है तो वह कैरी कर सके, इस चीज़ को लेके क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहाँ पे जो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट है, पीटी जिसको बोलते हैं, तो अगर बात करें मेल कैंडिडेट्स की बात कर लें तो मेल कैंडिडेट्स का है कि वह जो है तो थर्टी फाइव किलोग्राम का वेट लिफ्ट और कैरी कर सके और उसको जो कैरी करके वह सौ मीटर तक, सौ मीटर तक बिना रखे हुए सौ मीटर तक एक स्ट्रेच में दो मिनट में जो है तो उसको पहुँचा दे एक स्थान से दूसरे स्थान तक, ठीक है। सौ मीटर चल के वह थर्टी फाइव किलोग्राम का वेट दो मिनट में लिफ्ट और कैरी कर सके मेल कैंडिडेट्स के लिए। और साथ में और बात करें रनिंग की तो थाउजेंड मीटर का जो रन है, मतलब एक किलोमीटर का रन, वह जो है तो चार मिनट पंद्रह सेकंड में पूरा करे एक चांस में। तो यह मेल कैंडिडेट के लिए स्टैंडर्ड था। इसके बाद यहाँ पे पूछा जा रहा है फीमेल कैंडिडेट्स के लिए, तो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए स्टैंडर्ड जो है that is able to lift and carry twenty kilogram of weight, है ना, बीस किलोग्राम का वेट जो है तो वह लिफ्ट और कैरी कर सके for the distance of hundred metre in two minutes. तो दो मिनट में बीस किलोग्राम का वेट कैरी और लिफ्ट करना है और कितना चलना है उसको, सौ मीटर चलना है एक चांस में बिना रखे हुए। तो यह स्टैंडर्ड जो है तो सेट किया गया। इसके अलावा रनिंग की अगर बात करें यहाँ पे तो थाउजेंड मीटर का रन उसको कंप्लीट करना है पाँच मिनट चालीस सेकेंड में, पाँच मिनट चालीस सेकेंड में। तो running of distance of thousand metre, तो यहाँ पे आएगा थाउजेंड मीटर, थाउजेंड मीटर का रन कंप्लीट करना है उसको और कितने मिनट में कैरी कंप्लीट करना है उसको, पाँच मिनट चालीस सेकंड। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था पाँच मिनट और चालीस second, five minutes and forty seconds in one chance. तो ये क्वेश्चन हो गया, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था। ये क्वेश्चन फीमेल कैंडिडेट्स के लिए मैंने बताया और मेल कैंडिडेट्स के लिए बता दिया आपको, तो प्लीज़ इसे याद रखिएगा। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें अगर as per seven C P C highest pay in government, तो जो हाईएस्ट पे गवर्नमेंट का होता है with effect from first January two thousand sixteen, first January two thousand sixteen date जो है वह यह डेट है जो कि सेवन्थ पे कमीशन हमारा लागू किया गया था इस डेट से, एक जनवरी 2016 से। तो इसके अकॉर्डिंग जो है तो हाईएस्ट पे कितना है गवर्नमेंट के, तो इसके अकॉर्डिंग जो है हाईएस्ट पे है वह टू लाख फिफ्टी थाउजेंड है, जो कि कैबिनेट सेक्रेटरीज रैंक और अदर जो भी ग्रुप क्लास ए ऑफिसर्स हैं उनको दिया जाता है। तो कैबिनेट सेक्रेटरीज का जो पोस्ट है वह two lakh fifty thousand rupees उसको गवर्नमेंट पे करती है। इसके अलावा अगर लेवल वन की बात करें तो एटीन थाउजेंड से स्टार्ट है और इसमें जो है टोटल एटीन कॉलम है, मैट्रिक्स में एटीन कॉलम है, ठीक है, इस बात को भी ध्यान रखना है हमें। इसके अलावा पूछा गया है seventh C P C setup on date, तो इसका आंसर क्वेश्चन नंबर फोर में ही मैंने बता दिया आपको कि जो सेवन सी पी सी सेट किया गया था वह जनवरी 2016 में सेट किया गया था, तो जनवरी 2016 इसको याद रखिएगा प्लीज़। और इसके अलावा अगर बात करें तो सेवन सी पी सी को हेड किया था किसने, तो सेवन सी पी सी को हेड किया था मिस्टर ए के माथुर, ये नाम भी याद रखिएगा, काफ़ी चर्चा में रहा था यह नाम। तो ए के माथुर, मिस्टर ए के माथुर Who has headed the seventh C P C seventh C P C pay commission और इन्होंने जो है तो twenty three point five five percent कितना? Twenty three point five five percent जो है अलाउंसेस और सैलरीज में हाइक की बात करी थी। जो सैलरीज और अलाउंसेस हैं या पे एंड अलाउंसेस हैं, जितने भी across all sector of governments उसमें हाइक की बात करी थी twenty three point five five percent hike होना चाहिए। सेवन सी पी सी जनवरी 2016 mister A K Mathur twenty three point five five percent hike. ये चीज़ याद रखना है। इसके अलावा सिक्स क्वेश्चन की बात करें अगर तो break in service of an employee may be condoned by, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन है। तो ब्रेक इन सर्विस होता है एम्प्लॉयज़ की कंडोन कर, किया जाता है किसके द्वारा? प्रेसिडेंट के द्वारा कंडोन किया जाता है। So president A option A is right answer. इसके अलावा पूछा जा रहा है introduction of N P S, that is very घिसा पिटा question. Introduction of N P S कब हुआ था? तो इसका आंसर है एक जनवरी 2004, एक जनवरी 2004, एक जनवरी 2004 सबको पता है। श्री अटल बिहारी वाजपेयी गवर्नमेंट द्वारा जो है तो इसको न्यू पेंशन सिस्टम इसको लागू किया गया था। नेक्स्ट है what extent pension of employee commuted, ये पूछा रहा है कि पेंशन का कितना भाग जो है तो एम्प्लॉय के द्वारा कम्यूट किया जा सकता है। तो ऑप्शन ए है thirty three point three three percent, thirty percent, forty percent और फिफ्टी परसेंट। तो यहाँ पे जो है forty percent of the pension, forty percent of the pension of employees can be commuted. Okay, so forty percent is the right answer, that is option C. Next question number eight अपन ने देख लिया। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें अगर, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जेसीएम को लेके है, जॉइंट कंसल्टेटिव मशीनरी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। In JCM at national level की बात की जा रही है यहाँ पे, number of members from official side and staff side, ठीक है। तो जैसा कि ऑफिशियल साइड और स्टाफ साइड दोनों तरफ के मेंबर होते हैं जेसीएम में, तो पूछा जा रहा है what is the what is its strength और capacity. So joint consultative machinery की बात करें अगर तो इसका इंट्रोडक्शन हुआ था 1966 में। इसे भी याद रखना है क्योंकि ये ईयर भी पूछा जा सकता है कई बार। तो जेसीएम जो है 1966 में आया था। और बात करें अगर तो यह एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है for constructive dialogue Between representatives of staff side and official side for peaceful resolution of disputes between the government as employer and employees. तो यह एक प्लेटफॉर्म है जिसमें कि स्टाफ साइड से और ऑफिशियल साइड से जो है तो जितनी भी समस्याएँ हैं उन पर बात होती है विदाउट एनी डिस्प्यूट्स, जितने भी मतलब बिना पीसफुल तरीके से, जिसमें कि एम्प्लॉयर और एम्प्लॉयज़ के बीच में जितने भी मतभेद हैं उनको सॉल्व करने के लिए। तो जेसीएम जो है तो एट नेशनल लेवल पे किया किया जाता है और यह once in a four month होता है। इसका अगर टाइम पीरियड बात करें तो यह once in a four month होता है, तो चार महीने में एक बार होता है, तो साल में तीन बार होता है। तो यहाँ पे एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि जो ऑफिशियल साइड है और स्टाफ साइड है, तो ऑफिशियल साइड में अगर बात करें या एडमिनिस्ट्रेटिव साइड में बात करें तो up to twenty five member, कितने? Twenty five member, up to twenty five members that is appointed by government. Please remember it, twenty five members are appointed by government, whereas from staff side, अगर हम स्टाफ साइड से बात करें तो up to sixty members, up to sixty members, पच्चीस और साठ याद रखिएगा, up to sixty members that are nominated by the federations, recognised federations, जैसे हमारे यहाँ N F I R, that means what, Mazdoor Sangh और एम्प्लॉय यूनियन, एम्प्लॉय यूनियन, तो जितने भी हमारे ट्रेड यूनियंस हैं तो उनके द्वारा जो है तो सिक्सटी मेंबर्स क्या किए जाते हैं, नॉमिनेट किए जाते हैं, ठीक है। तो इनके बीच जो है तो ट्वेंटी फाइव वर्सेस सिक्सटी होता है, कहाँ पे होता है? जेसीएम में, ठीक है। जेसीएम का Establishment कब हुआ था? नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में। इस पॉइंट को हमें याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें यहाँ पे तो आर बी ई नंबर पूछा गया है one thirty one oblique two thousand seventeen का, यह किस चीज़ से डील करता है? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, one thirty one oblique two thousand seventeen, और यह बेसिकली डील करता है इंटर रेलवे म्यूचुअल ट्रांसफ़र से। तो इंटर ऑप्शन दिया है inter railway on request transfer, inter railway mutual transfer, intra railway on request transfer और नन। तो इसका आंसर क्या होगा यहाँ पे? इंटर रेलवे म्यूचुअल ट्रांसफ़र। तो R B number one thirty one oblique two thousand seventeen. Next फिर से आर बी नंबर पर एक क्वेश्चन और पूछा गया है one thirty nine by two thousand eighteen, dash dash competent authority to allow request transfer of non gazetted, allow request transfer of non gazetted employee. देखिए ए आर बी नंबर का जो है तो आ, मतलब बता दिया यहाँ पे क्वेश्चन में ही, one thirty nine by two thousand eighteen क्या बता रहा है यहाँ पे? On request transfer of non gazetted employees on out of turn basis. So कौन इसको कॉम्पिटेंट अथॉरिटी कौन है? जीएम है या एजीएम है या पीसीपीओ है या पीएचओडी है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पे।
तो R B number one thirty nine by two thousand eighteen की बात की जा रही है। तो इसमें जो है तो जीएम जो होता है वो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी होता है। One thirty nine by two thousand eighteen में GM is the competent authority. इसके अलावा जो है तो हियरिंग इम्पेयरमेंट की डेफिनेशन पूछा गया है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में। तो हियरिंग इम्पेयरमेंट क्या होता है यहाँ पे? तो अगर कोई पर्सन है that is minimum sixty D B hearing loss, so hearing impairment in a better hearing speech conversion frequencies, तो अगर सिक्सटी डी बी तक का उसको जो है तो हियरिंग लॉस है तो इस केस में जो है तो वह हियरिंग इम्पेयरमेंट में आएगा। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है medical standard for post of what D M S. Question number thirteen की बात करें अगर तो यहाँ पे डी एम एस की बात की जा रही है, that is depot material superintendent, store में एक पोस्ट होती है, उसके लिए मेडिकल स्टैंडर्ड पूछा गया है for recruitment through R R B. तो डी एम एस के लिए जो मेडिकल स्टैंडर्ड होता है वह होता है सी वन कैटेगरी का, सी वन कैटेगरी का। So option D is the right answer, A two A three B one C one C one. इसके अलावा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात करें तो यहाँ पे मेडिकल स्टैंडर्ड पूछा है for J E P way for recruitment through R R B. तो जे ई पी वे के लिए जो है वह ए थ्री स्टैंडर्ड का, ए थ्री स्टैंडर्ड का जो है तो मेडिकल स्टैंडर्ड होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा जे ई वर्क्स की बात करें तो उसके लिए भी सी वन होना चाहिए, J E C N W की बात करें तो उसके लिए बी वन होना चाहिए। तो इस तरह से हमने टोटल इस वीडियो में टोटल फोर्टीन क्वेश्चंस डिस्कस करे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें और साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स और कलीग्स के साथ शेयर करें। Thanks for watching this video. Have a nice day. Good luck.